असलाम वालेकुम एवरिवान, डिस इस अलीव रोम मार्सिंग, दोसो आज आंकरने जा रहे हैं अन्बॉक्सिंग, रेडिबी नोट 9 सीरीज के सबसे प्रो वेरियंट की, जिया दोसो मैं बात कर रहा हूँ रेडिबी नोट 9 प्रो की, पाक्सानी माकीट में एक ही वेरियंट करवा सकते हैं, लिक अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में पर्चेस जो लिंक है, लेकिन इससे पहले कि मैं अन्बॉक्सिंग स्राट करूं, मैं आपको बता दू कि आज की वीडियो मैंने दो कलर्स को अन्बॉक्स किया और गेववे भी रखा है, लेकिन गेववे क्या है, किस तरह जीतना है, वो हम बात करेंगे एंड पर, तो इस वीडियो का इंट देखिएगा, लाइक और शेयर ज़रूर कीजेगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, तो चैनल को सब्स्राइब करना मन भूलिएगा, साथ ही नोटिफिकेशन वैल इकन को प्रेस कर लिजे करेंगे, तो आज हम करेंगे, दो कलर्स को अंबॉक्स, रेड्मी नोट 9 प्रो के, एक कलर है, मेरे पास ग्लेशियर वाइट, और एक है, मेरे पास ट्रोपिकल ग्रीन कलर, और 6 जीप, 128 जीप का एक ही वीरियन आएगा, अब बॉक्स के अगर ब्रेंडिंग की बात कर लिज और बाकि यहां पर कुछ गूगल का भी बतायागे कि हमारे फॉंस में गूगल मिल जाता है, हलाके शामी के फॉंस में वैसे भी मिल जाता है, तो हम बॉक्स को ज्यादा एक्स्प्लोर नहीं करते हैं, और यहां यह जो फॉन है, यह मी बैंड 4 के साथ मुझे जो प्री बॉ यहां बॉक्स को ओपन के बाद सबसे ओपर एक हमें लेड मिल जाती है, सबसे पहले तो यहां लेड को निकालते हैं, और देखते हैं कि लेड में क्या मिलता है, तो यहां लेड को करते हैं, और लेड को ओपन के बाद सबसे पहले हमें एक सेम एजक्टर टूल मिल रहा है, उसके बाद हमें एक मिल जाती है मैनुवल गाइड जो के रिड्मी नोट 9 प्रो के साथ मेंशन की गई है और इस तरह से मिलती है जो कि शायद मुश्किली कोई पढ़ता हो उसके इलावा हमें मिल जाता है एक सिलेकॉन केस जो के शेप में रखा गया है यहां पर डस प्लग मि यहां हम इस तरह करते हैं के ग्रीन को निकाल के रख लेते हैं साइट पर बागी बॉक्त की बात की जाए तो यहां पैकिंग रखी गई है जिसमें फॉन होता है और उसके इलावा हमें मिल जाती है यहां टाइप सी की एक केबल और जो के बहुत अची क्वालिटी की है और आप अगर नोटिस कर पाएं तो आपको एक 33 वाट मतलब 30 वाट की यहां पर आपको एक और चारजर में येलो कलरी का टॉन मिलता था और अगर चारजिंग डॉक की बात की जाए तो लोकलाइज 2-pin चारजिंग डॉक है और रेटिंग की बात की जाए तो शामी ने मेंचिन किया था कि आपको 33 वाट का चारजर मेलेगा जो यहां पर लिखा हुआ है और वैसे यह फॉन जो है वो एक 30 वाट की शार्जिंग को सपरोड़ करता है और वाक्व हम कोई आपको आपको 33 वाट का चारजर मिलता था है वागी बाक्स में कोई content नहीं मिलते तो फॉन मेरे सा किरेंगे परति लूब जबाद यह इस पालए तो इस फोड़ा की आपको यहां पर एक सिंगल मिल रहा है और आपको इक एक टेक्चिर टाइप की लाइन को में ऒल जबाए है जो कि बहुत होँ है रियर पर क्वाड केमरा से ट एक एक फ्रेम मिल रहा है जो कि काफी केसिंग से उपर रखा गया है उसको कवर करने के लिए आपको एक सील कॉल मिल जाते हैं चार कैमरास के इंपलीमेंट किया गया है एक आपको LED लाइट मिल रही है उपर की साइट पर 64 मेगा बिग्जल की ब्रेंडिंग देखने को मिल रही है रियर साइट पर आपको गोरिला ग्लास 5 की मिल जाती है आपको आन अफ की के साथ यहाँ पको फिंग प्र फिंगर्पीन सैंसर भी मिल रहा है वहीं पर अफिज को रखा गया है में में आपको ब्लकुल मिलने है बिलकुल SIMS के साथ एक memory card की भी support मिल जाती है मतलब यह आपको fully loaded option मिल जाती है और वहीं अगर bottom की बात की जाए तो आपको 3.5 का jack मिलता है type C की connectivity मिलती है एक माइक है एक speaker grill को रखा गया है phone को out of the box ही आपको pre applied paper भी मिल जाता है जो के protection के साफ से better है और normally इस तरह के phones के हमें फॉरन से tempered glass नहीं मिलता है तो यह एक अच्छी बात है Xiaomi की तरफ से और वहीं आपको बड़ी speaker grill मिल रही है call wall सुनने के लिए तो काफी जबदस सा एक system रखा गया है और वही phone को activate कर लेते हैं लेकिन उससे पहले आपने मुझे यह बताना है comment section में कि आपको tropical green color पसंद आया य phone को activate कर लेता हूं SIM tray को लगा लेते हैं बीच में और बात करते हैं कुछ Redmi Note 9 pro के internals की वेल दोस्तो Redmi Note 9 pro मैं activate कर चुका हूं लेकिन यहां सबसे पहले बात करते हैं कुछ display की आपको यहां पर से वही display मिल रहा है जैसा कि Redmi Note 9S में मिल रहा था 6.67 इंचिस का एक 1080p IPS पैनल मिल रहा है जो कि infinity-o बालकि सेंटर में के आपको पंच होल कैमरा मिल रहा है screen into body ratio की बात की जाए तो यहां पर 85% का आपको screen into body ratio मिलता है 395 का PPI है Gorilla Glass 5 की आपको protection देखने को मिल रही है और साथ ही आपको यहां पर 450 का brightness nits भी मिलता है HDR10 वाला support भी रखा गया है तो यहां यह display के एसा आप से काफी एक्जवदस किसम की attraction निकल कर आती है इवन display काफी smooth निकल कराता है वहाई इस phone के hand feel की बात करूं तो यहां पर जो weight है वह 209 gram का रखा गया है लेकिन implement ऐसा किया गया है कि 209 gram feel नहीं होता अलग यह से पहले में face unlock की बात की जाए तो face unlock भी इस phone का जो है वह काफी quick काम करता हुआ नदर आ रहा है मुझे और बाकी अगर देखा जाए तो no doubt यहां पर लोग काफी खुबसूरत निकल कर आती है वहीं अगर इस phone के processor की बात कर ली जाए तो आपको एक snapdragon का latest processor देखने को मिल रहा है snapdragon 720G जो कि 8 nanometer बेस प्रसेसर है 2.3 octa को प्रसेसर है दो को आपको cryo 465 gold वाली मिलती है दो को cryo 465 silver वाली देखने को मिल जाती है Adreno 618 का GPU रखा गया है और Redmi Note 9S और इसमें आपको सिर्फ एक camera का difference मिलेगा और आपको यहां पर 18 watt की और 30 watt की चार्जिंग का difference देखने को मिल जाएगा वहीं बैचमार्स को सी बात की जाए तो यहां पर आपको कुछ दोला का सीजार के राउंड वार्ट बैचमार्स को मिल जाते है आपको MIUI 11 मिल रहा है जो कि Android 10 बेस है यहां बात कर लीजाए कुछ camera specification की तो यहां भी Redmi Note 9S से थोड़ा सापको difference देखने को मिलेगा अब फ्रंट साइट का जो इसका camera है वो रखा गया है यहां पर 16 Megapixel का और aperture वहीं आपको 2.5 का देखने को मिलेगा जैसा कि Redmi Note 9S में देखने को मिला फुली है अब इस camera मिलती है वीडियो आप maximum front वाली साइट पर 1080p की resolution बना सकते हैं और वहीं अगर slow motion की बात की जाए तो फ्रंट साइट पर भी आप slow motion जो है वो record कर सकते हैं जो कि मुझे काफी अच्छी बात लगी आप इस range के अंदर हमें normally बागी competitors सो provide नहीं करते हैं अगर slow motion की बात की जाए तो slow motion आपको पुछ इस टाइक को देखने को मिल जाते हैं वहीं अगर रियर कैमरा की बात की जाए तो रियर कैमरा में आपको main sensor 64 Megapixel का मिलता है f1.9 का परसर रखा गया है अल्ट्रामीट सेंसर 8 Megapixel को भी record कर सकते हैं और TikTok के लिए मैं mention कर देता हूं कि इसका slow motion आप बात में edit भी कर सकते हैं मतलब आपको जैसा के भी आप देख रहे होंगे कि पहले fast आलेगा फिर slow हो जाएगा तो यह बहुत सारे दोस्ते हैं कि slow motion जो edit होता है कि नहीं होता तो यहाँ Redmi Note 9 Pro और Redmi Note 9S में 4K 30fps, 1080p 60fps और आपको 1080p 30fps भी मिल जाती है EIS की support भी मिलती है electronic stabilization भी मिल जाती है और वहीं आपको कुछ यहाँ पर जो है कुछ movie mode भी जो नए mode है यहाँ पर रखे के वह भी आपको देखने को मिल जाते हैं overall हम camera review में बात करेंगे कि Redmi Note 9 Pro का camera कैसा निकल कर आता है और इस phone के अधर आपको UFS 2.1 का storage मिलता है यह मैं mention कर देता हूं वहीं अगर इस phone के battery की बात कर ली जाए तो 5020 mAh की battery है 30 watt की fast charging है type C है overall मुझे first impression Redmi Note 9 Pro का काफी better लग रहा है अब hopes हो के आगे जो review की video है उसमें के performance भी better हो और camera भी better हो वहाँ बात करेंगे review की video में मैं mention मैं कर देता हूं यहाँ पर कि आपको कुछ block waves मिलते हैं pre installed apps मिलती है उसको आप uninstall कर सकते हैं और अगर आपको region India रखते हैं तो ads ज़रूर देखने को मिलेंगी लेकिन मैं यहीं मैं शुरूर दूंग कि आप पाक्सानी region रखे हैं ताके आप activate करते हुए ताकि आप लो वेल दोस्तों यह थी unboxing Redmi Note 9 Pro की अब दो color आपको दिखाएं आपने मुझे यह comment section बताना है कि आपको कौन सा color इन दोनों इक फांस में बैटर लगा और अगर बात की जाए giveaway की तो giveaway है यह Mi Band 4 जो कि मैंने prebook कराया था और साथ मिला यह मैं आपको giveaway करूंगा giveaway को win करने के लिए आपको वीडियो को maximum like करना है मुझे पता है कि एक बंदा एक ही लाइक दे सकता है लेकिन आप दोस्तों के फॉन से भी like कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं वीडियो को चैनल पर पहली बारा तो चैनल को subscribe कर लेना है notification bell icon को press कर लेना है और Redmi Note 9 Pro Redmi Note 9S एक splash proof phone है मैं इसको लेके बहु compare करना चाहते हैं let me know in the comment section I will try my best as soon as possible वो comparison भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाए अब उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी आपके लाइक ही मुझे बता देंगे पस आज की वीडियो में इतना ही मुलाकात होगी नहीं वीडियो में किसे नहीं unboxing किसे नहीं review किस नहीं compare नहीं साथ तब तक मुझे दे इजाज़त मैं हो लिए बास मासेक से पाक्सान पॉइंद अबाद अल्ला हाफिज